Haldwani के बहुचर्चित अंकित हत्याकांड में फरार चल रही मास्टरमाइंड प्रेमिका और मुख्य सहयोगी को नैनीताल पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। इस सनसनीखेज मामले में पुलिस टीम ने अंकित चौहान के हत्यारे mahi उर्फ डॉली व अन्य साथियों को रुद्रपुर से गिरफ्तार किया है। चलिए आपको बताते हैं कि आखिर ये पूरा मामला है क्या। 15 जुलाई को Haldwani के पास तीन पानी गोलापार रोड पर एक कार के अंदर संदिग्ध अवस्था में एक व्यक्ति के होने की सूचना पुलिस को मिली। मौके पर घटनास्थल पर पुलिस पहुंची तो पुलिस ने देखा कि एक नीले रंग की पोलो कार जिसका इंजन व एसी स्टार्ट दशा में था, जिसकी पिछली सीट पर एक व्यक्ति अचेत अवस्था में पड़ा हुआ था। उसकी शिनाख्त अंकित चौहान पुत्र धर्मपाल चौहान निवासी मकान नंबर बी ग्यारह रामबाग कॉलोनी रामपुर रोड Haldwani के रूप में हुई, जिसे अस्पताल ले जाने पर डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। उक्त हत्या के संबंध में कोतवाली Haldwani में 17 जुलाई 2023 को वादिनी मृतक की बहन ईशा चौहान की तहरीर के आधार पर मुकदमा दर्ज किया गया। मृतक अंकित की पोस्टमार्टम पंचायतनामा के पश्चात पुलिस कार्यवाही में बारीकी से निरीक्षण करने पर पाया गया कि उसके दोनों पैरों में पिछले हिस्से में दो बार सांप के काटने के सर्पदंश के निशान थे। पोस्टमार्टम में डॉक्टर द्वारा भी सर्पदंश की पुष्टि की गई, जिससे अंकित की मृत्यु का कारण संदेहस्पद प्रतीत होने पर श्री पंकज भट्ट एसएसपी नैनीताल द्वारा तत्काल अधीनस्थों के साथ मीटिंग कर घटना के संबंध में विस्तृत चर्चा करते हुए एवं पोस्टमार्टम कर्ता चिकित्सकों से मृत्यु के कारणों के संबंध में जानकारी करने के बाद घटना के समस्त पहलुओं की गहनता से जांच करने के फलस्वरूप अंकित चौहान की हत्या सोची समझी प्लानिंग थी। इसके आधार पर 18 जुलाई 2023 को अभियोग में सम्मिलित अभियुक्त रमेश नाथ सपेरा को गिरफ्तार किया गया। शेष अभियुक्त तब से लगातार फरार चल रहे थे। पंकज भट्ट वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक नैनीताल महोदय के पर्यवेक्षण तथा Harbans Singh SP city Haldwani, Bhupendra Singh Dhoni CO city Haldwani के पर्यवेक्षण में अभियुक्त रमेश की गिरफ्तारी करने के बाद हत्या के मुख्य अभियुक्तों की गिरफ्तारी करने के लिए पुलिस टीमों का गठन किया गया, जिनके द्वारा दिल्ली, हरियाणा, नेपाल, बिहार और उत्तराखंड के अन्य जिलों में पुलिस टीम को रवाना किया गया। साथ ही एसओजी नैनीताल व सर्विलांस सेल टीम को फरार आरोपियों के नंबरों की मॉनिटरिंग करने के लिए आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए। इसके बाद 17 जुलाई को वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक नैनीताल महोदय द्वारा हत्या के चार आरोपियों mahi उर्फ डॉली, दीपू कांडपाल, राम अवतार, उषा देवी पर पच्चीस हजार रुपये और श्री नीलेश आनंद भरणे पुलिस महानिरीक्षक कुमाऊं परिक्षेत्र महोदय द्वारा पचास हजार रुपये के नगद इनाम की घोषणा की गई।
तेईस जुलाई 2023 को पुलिस टीमों के ताबड़तोड़ दबिश व कार्रवाई से दबाव में आए हत्याकांड के मुख्य अभियुक्त को उसके प्रेमी सहित वकील से संपर्क करने की कोशिश के दौरान पुलिस टीम को मिली लीड। अभियुक्त mahi उर्फ डॉली और दीपू कांडपाल को पुलिस ने एएन झा इंटर कॉलेज के समीप रुद्रपुर से गिरफ्तार किया। साथ ही प्रारंभिक पूछताछ में अभियुक्त गणों द्वारा अपने जुर्म का इकबाल किया। mahi उर्फ डॉली, जो प्रेमपुर लोसज्ञानी में अपने परिवार के साथ रहती थी, साल 2008 में बचपन के प्रेमी द्वारा धोखा दिए जाने से आहत होकर उसने घर छोड़कर अलग रहने का फैसला किया। इस दौरान उसके haldwani के पूर्व में गलत धंधा करने वाली महिलाओं के संपर्क में वो आ गई, जिनके साथ उसने काम करना शुरू कर दिया। इस दौरान साल 2016 में दीप कांडपाल निवासी मोटा हल्दू से उसकी मुलाकात हुई। तब से दीप कांडपाल उसका दोस्त बन गया और उसके घरेलू आदि कामों में मदद करने लगा। इस दौरान mahi और दीप कांडपाल के बीच शारीरिक संबंध भी बन गए। साल 2017 में mahi ने अर्जुनपुर में प्लॉट खरीदकर अपना मकान बनाया। साल 2020 में haldwani में किसी जानने वाले की मदद से उसकी मुलाकात गाड़ी खरीदने से लेकर अंकित से हुई। इस बीच अंकित और mahi की दोस्ती हो गई। अंकित mahi के घर आने जाने लगा और वह हर शनिवार mahi के घर में ही रहता था और ये दोनों आपस में पार्टी करते थे और दोनों साथ में शराब भी पीते थे। अंकित से दोस्ती होने के बाद कुछ समय बाद अंकित mahi को लेकर ज़्यादा पॉजिटिव होने लगा और वह छोटी छोटी बात पर mahi को टोकने लगा और mahi के अन्य लोगों से बात करने और बाहर जाने पर रोक टोक लगाने लगा, जिस कारण mahi अपने अन्य ग्राहकों के पास नहीं जा पा रही थी और उसके आय के स्रोत बंद होने लगे। इस बात को लेकर अंकित आए दिन mahi के साथ शराब पीकर गाली गलौच और मारपीट करने लगा। दोनों के बीच कई बार झगड़े हुए और कई बार अंकित द्वारा उसके घर में तोड़फोड़ भी की गई तथा अंकित की एक अन्य लड़की से दोस्ती की बात को लेकर भी mahi उससे नाराज रहने लगी और अंकित के व्यवहार से उसे पता चल गया था कि वह उससे शादी नहीं करेगा और वह उसका सिर्फ उपयोग कर रहा है, जिस कारण धीरे धीरे mahi के अंदर अंकित के प्रति द्वेष भावना पनपने लगी और अंकित के व्यवहार को लेकर दीप कांडपाल भी आपत्ति करने लगा था, क्योंकि दीप कांडपाल ज़्यादातर mahi के घर में ही रहता था और उसके संबंध mahi से स्वेच्छंद नहीं बन पा रहे थे, जिस कारण उसने भी अंकित को रास्ते से हटाने के लिए mahi से कहा। इस दौरान mahi अपने पारिवारिक समस्याओं के चलते पूजा पाठ आदि विधि विधानों पर विश्वास करने लगी और अपने परिचित के माध्यम से रमेशनाथ सपेरा, जो कि सपेरे का काम भी करता था, उसकी मुलाकात उससे साल 2000 में हुई। mahi ने सपेरे के माध्यम से अपने घर में काल सर्प दोष की पूजा करी और सपेरा पूजा करने के लिए जंगल से सांप पकड़ कर लाया था और पूजा का विधान पूरा कर सांप को जंगल में छोड़ दिया था।
फिर mahi ने सपेरे रमेश नाथ से छह महीने पहले दीक्षा ग्रहण की। तब से सपेरा का उसके घर आना जाना शुरू हो गया और mahi ने सपेरे से शारीरिक संबंध भी बनाए। एक साल पहले आदर्श नर्सरी के पास रहने वाली उषा देवी को mahi ने अपने घर पर काम करने के लिए रखा था, जिस कारण उषा देवी और उसके पति राम अवतार का भी mahi के घर पर आना जाना शुरू हो गया। अंकित द्वारा मारपीट किए जाने के कारण कभी-कभी mahi राम अवतार की झोपड़ी में चली जाती थी और वहीं रुकती थी और कभी-कभी खाना खाने भी जाती थी। mahi की दीपू कांडपाल, रमेश नाथ सपेरा, राम अवतार और उसकी पत्नी उषा देवी से गहरी घनिष्ठता हो गई और ये लोग ही अंकित की हरकतों की वजह से उसको कई बार समझा चुके थे, लेकिन अंकित का बदस्तूर आना जाना रहा। 24 जून 2023 को mahi दीपू कांडपाल के साथ अपनी स्कूटी से अंकित के घर पर पहुंच गई और उसके परिजनों से उसकी शिकायत करने की बात कहने लगी। इस दौरान अंकित उन दोनों को लेकर mahi के घर पर आ गया, जहां उन लोगों के बीच बातें हुई। लेकिन कुछ दिन बाद अंकित फिर से mahi के घर में घुसकर गाली गलौज और मारपीट करने लगा। इस बीच mahi और दीपू कांडपाल ने अंकित को रास्ते से हटाने की सहमति बनाई। उस दौरान सपेरा रमेश नाथ व राम अवतार और उसकी बीवी उषा भी घर पर थी। सपेरे ने उनको सुझाव दिया कि अंकित को सांप से कटवा दो, जिससे कोई उन पर शक नहीं करेगा, क्योंकि घटना में सम्मिलित सभी अभियुक्तों का किसी न किसी प्रकार स्वार्थ सिद्ध हो रहा था, जिस कारण सभी योजना में शामिल हो गए। इस पर mahi ने सपेरे से सांप की व्यवस्था करने को कहा और इन सब लोगों ने अंकित को रास्ते से हटाने की बात सोच ली। 6 जुलाई 2023 को रमेश नाथ को पंचायत घर के पास एक ब्यूटी पार्लर की दुकान में एक सांप घुसने की बात पता चली और उसने मौके पर जाकर cobra प्रजाति के सांप को पकड़कर अपने पास रख लिया और सांप वाली बात mahi लोगों को भी बता दी। फिर mahi और उसके साथियों ने 8 जुलाई 2023 को अंकित के बर्थडे वाले दिन उसको रास्ते से हटाने का प्लान बनाया, लेकिन प्लान के तहत काम ना होने पाने के कारण उस दिन वो लोग कुछ नहीं कर पाए। mahi, दीपू कांडपाल ने रमेश नाथ सपेरा, राम अवतार और उसकी पत्नी उषा देवी के साथ मिलकर प्लान बनाया कि अंकित को घर पर बुलाकर सांप से कटवाने के बाद उसी की गाड़ी में डालकर कहीं ठिकाने लगा देंगे। योजना के मुताबिक 14 जुलाई 2023 को mahi ने अंकित को कहीं चलकर पार्टी करने और बियर पिलाने के लिए कहा तो अंकित राजी हो गया और फिर mahi ने सभी लोगों को अपने घर पर बुलाया। सपेरा भी सांप लेकर mahi के घर पर आ गया। योजना के तहत रमेश नाथ सपेरा, राम अवतार उसकी पत्नी उषा देवी घर के अंदर मंदिर वाले कमरे में छुप गए थे।
शाम के छः बजे के लगभग अंकित घर पर पहुंचा और उस दौरान बारिश हो रही थी। उसके पीछे पीछे दीपू कांडपाल भी mahi की स्कूटी से आ गया। अंकित mahi के बेड पर बैठा था। mahi ने उसे पानी में नींद की गोलियां मिलाकर पिला दी। इसी बीच दीपू कांडपाल ने अपने को सुखाने के लिए जो कंबल पकड़ रखी थी, उसकी आड़ में इन सब ने अंकित के ऊपर कंबल डाल दिया और उसे पूरी तरह से दबा दिया। जब अंकित के ऊपर नींद की गोली का असर होने लगा और वो काबू में आ गया तो mahi ने सपेरे से सांप लाने के लिए कहा। वह सांप लाया। mahi ने अंकित की जीन्स ऊपर की और सांप से कटवाया। थोड़ी देर में इन्होंने जल्दबाजी में पैर को देखा तो जिस पैर में सांप से कटवाया था उस पैर के बजाय दूसरे पैर को देखा तो वहां सांप के काटने का निशान नहीं दिख रहा था, जिस कारण दोबारा दूसरे पैर पर सांप से कटवाया। थोड़ी देर में अंकित ठंडा पड़ गया, जिस पर दीपू मोटे ने कहा कि बॉडी को कुर्सी में बिठा दो, जिससे गाड़ी में डालने में आसानी होगी, बॉडी अकड़ सकती है। इस बीच mahi ने दिल्ली जाने के लिए टैक्सी बुक कर ली और टैक्सी चालक दिल्ली निवासी को अपनी लोकेशन भेजी। इसके बाद इन लोगों ने अंकित की बॉडी को उसकी गाड़ी की पिछली सीट में बिठाया और गाड़ी से दीपू कांडपाल व राम अवतार निकले। सपेरा mahi को उसकी स्कूटी में बिठाकर राम अवतार की झोपड़ी में छोड़ने गया। इसके बाद वो भी स्कूटी से अंकित की गाड़ी के पीछे पीछे भुजिया घाट की ओर चला गया। वहां पहुंचकर उनका प्लान बदल गया। इन्होंने अंकित की गाड़ी को तीन पानी गोला बाईपास रोड पर गाड़ी को स्टार्ट कर एसी ऑन कर छोड़ दिया। फिर राम अवतार के घर के पास से ही टैक्सी से दिल्ली को निकल गए। गाजियाबाद पहुंचकर ये सभी लोग वापस बरेली आए। फिर mahi और दीपू कांडपाल राम अवतार के पीलीभीत स्थित गांव चले गए और सपेरा बहेड़ी अपने घर चला गया। अगले दिन mahi और दीपू कांडपाल वापस दिल्ली गए और mahi ने अपनी बहन के घर अपनी दोनों पालतू बिल्लियां छोड़ दी। mahi और दीपू अपने किसी परिचित के माध्यम से कोर्ट में सरेंडर करने के लिए वकील से मिलने जा रहे थे, जिन्हें पुलिस द्वारा से A N Jha inter college के समीप रुद्रपुर से गिरफ्तार किया गया।
ये एक जो सेंसेशनल हत्याकांड, जो अंकित चौहान हत्याकांड या haldwani में हुआ है, इसमें जो है कई दिनों से हमारी टीम जो है लगातार जो है देश के विभिन्न जगहों पर जो है दबिशें दे रही थी और करीब छः टीमें हमारी जो है इसमें लगी हुई थी। इसमें जो है अभी आज जो मेन इसमें मास्टरमाइंड है mahi उर्फ डॉली और जो है उसका साथी जो है दीप कांडपाल, इसको आज पुलिस ने जो है रुद्रपुर में से अरेस्ट किया हुआ है। और जो है इसमें जो कहानी अभी तक निकल के आई है, जो हत्या की वजह है वो जो mahi उर्फ डॉली है, इसने जो है दीप कांडपाल के साथ योजना बनाई कि अंकित जो है इसके कामों में जो है ज़रूरत से ज़्यादा दखलंदाजी दे रहा था और जो है वो उस पर ज़्यादा प्रतिबंध लगा दिए थे, बाहर आना जाना उसका मुश्किल हो रहा था। इस वजह से जो है दीप कांडपाल ने जो है mahi के साथ मिलकर जो है उसकी हत्या का जो है वो षड्यंत्र रचा और स, सपेरे जो है रमेश नाथ इसकी मदद ली और इसकी मदद से जो है इसको एक दिन घर पे बुलाकर जो है बियर पिलाकर जो है कंबल में लपेट के जो है दबोचा। उसके बाद जो है एक सांप से कटवा के जो है उसको मरवाया गया। एक बहुत ही ब्रूटल मर्डर जो है ये था और इस मर्डर में जो है पुलिस ने एक अच्छी सफलता हासिल की और इस आज जो है mahi और उसके जो है वो इसको अरेस्ट किया गया है दीप कांडपाल को और जो है ये पुलिस ने इस हत्याकांड का जो है खुलासा किया। इस जो है जो फरार लोग थे उनके ऊपर जो है पचास हजार का इनाम रखा गया था और उसके साथ ही जो है जो टीम जिसने पकड़वाया उस टीम को भी जो है आज मेरी तरफ से जो है पचास हजार का इनाम रखा गया है और इस घटना का जो है खुलासा टीम के द्वारा किया गया है।
सर दो लोग अभी भी फरार हैं उसकी तलाश किस तरह से की जा रही है और ये लोग यहाँ से जाने के बाद कहाँ कहाँ गए थे?
ये दो लोग जो है राम अवतार और उषा देवी अभी फरार है, नौकर और नौकरानी, और जो है यहाँ से निकलने के बाद ये गाड़ी लेकर जो है ये दिल्ली, बरेली, पीलीभीत, गुड़गांव ऐसे विभिन्न देश के विभिन्न जगहों पर जो है फरारी इन्होंने काटी थी।
आईडी नीचे करो है। नेपाल भी गए थे? नेपाल भी गए थे?
हम नेपाल की ओर जो है बॉर्डर तक ये गए हैं, जहाँ से हमारी टीम जो है वो उनके पीछे में थी, लेकिन कई बार जो है ये पुलिस के हत्थे चढ़ने से बच गए।